Hello student, welcome once again. प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम लोग question number 12 सॉल्व करेंगे exercise 1c का। इसमें बोला जा रहा है कि the sum of two number is इतना, if one of them is इतना। ठीक है, बड़ा बड़ा नंबर इसलिए मैं इतना इतना कर रहा हूँ। What is the other number, यानी कि क्या बोला जा रहा है वो समझो। कॉन्सेप्ट समझ गया तो आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको ये पता चल गया कि आपको प्लस करना है या माइनस करना है तो आप क्लियरली सॉल्व कर सकते हो, चाहे कितना बड़ा नंबर रहे। तो इसको आप क्या करो, कभी भी इस टाइप से क्वेश्चन आए तो छोटे नंबर्स के एग्जाम्पल के थ्रू बनाओ। आप मान लो कि दो नंबर का जो सम है वो कितना है, टेन है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैं ले रहा हूँ, मान लो दो ऐसे नंबर है जिनका सम टेन है और उनमें से एक जो नंबर है वो मान लो एट है। तो बताइए कि जो दूसरा नंबर होगा वो कितना होगा। तो एकदम सिंपल है, हम जानते क्या हैं कि दोनों नंबर का सम का मतलब क्या होता है कि दोनों को प्लस करेंगे तब इतना आंसर आ रहा है। यानी दो नंबर को जब हम लोग प्लस कर रहे हैं तो टेन आ रहा है और उनमें से एक जो नंबर है वो एट है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो दूसरा नंबर होगा वो टू होगा, क्योंकि हम लोग जानते हैं एट और टू को प्लस करने पर ही तो टेन आता है ना। तब ये टू अपन कैसे निकाले, दूसरे नंबर को अपन निकाले कैसे? हमने क्या किया कि टेन में से ही एट को माइनस कर दिया तो अपने को पता चल गया कि जो अगला नंबर होगा वो टू होगा। एट और हमारा जो टू होता है उसका ही सम टेन होता है। तो सेम काम यहाँ पर करेंगे कि जो इतना बड़ा सा नंबर दिया हुआ है ना, इसमें से इसको माइनस कर देंगे, यानी ये जो सम है उसमें से पहले वाले नंबर को माइनस कर दो तो आपको पता चल जाएगा कि सेकेंड वाला नंबर कितना है। तो जब कभी बड़े बड़े नंबर आए तो उसको छोटे नंबर्स में कन्वर्ट करके अपने माइंड में पहले सॉल्व करो और उसके बाद आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आपको प्लस करना है या माइनस करना है, और अगर माइनस करना है तो किस में से किसको माइनस करना है। चलिए अब इसको कॉपी में कैसे लिखना है मैं आपको कॉपी में समझा देता हूँ। तो देखो एकदम सिंपल सी स्टेटमेंट बनाना है आपको कि जो सम है दोनों नंबर्स का वो कितना है, तो वो इतना है। हम जानते हैं इसमें से पहले वाले नंबर को माइनस करना है, इसीलिए पहले नंबर को एकदम इसके नीचे अच्छे से अरेंज करके लिखेंगे। ठीक है, ज़्यादा आगे पीछे लिख दोगे तो फिर दोबारा अरेंज करना पड़ेगा, अलग से लिखना पड़ेगा, उतना मेहनत मत करो। सिंपल लिखो वन ऑफ देम, यानी उनमें से जो एक नंबर है, जो सम दो नंबर्स में था, तो उनका जो एक नंबर, पहला जो नंबर है वो इतना है। तो जो सेकेंड नंबर होगा, जो दूसरा वाला नंबर होगा, वो जानने के लिए अपन क्या करेंगे, दोनों का आपस में सेपरेट कर देंगे तो दूसरा वाला नंबर मिल जाएगा। सिंपल एकदम। चलो माइनस करो जल्दी से अब यहाँ पर, तो एट में से नाइन माइनस नहीं हो सकता, बोरो करने जाएगा इसके पास उधार मांगने, ये जीरो बोलेगा मेरे पास खुद ही नहीं है तो मैं तुमको कहाँ से दूंगा भैया। तो फिर ये दोनों जाएंगे थ्री के पास, थ्री अपना वन इधर दे करके खुद टू बन जाएगा और इसको टेन बना देगा। अब ये एट बोलेगा भैया अब तो तुम टेन हो गए हो, अब तो मुझे दे सकते हो, तो ये टेन अपना वन इधर दे देगा और इसको एटीन बना देगा और खुद नाइन बन जाएगा। तो फिर एटीन में से नाइन माइनस हुआ तो नाइन आ गया हमारा। यहाँ पर अब नाइन बचा है क्योंकि वन तो अपने इधर दे दिया था, नाइन में से वन माइनस हुआ तो एट आएगा, यहाँ टू बचा है, टू में से फाइव माइनस नहीं हो सकता, ये इसके पास जाएगा। वही हाल है जैसे पहले था, ये बोलेगा मेरे पास कुछ नहीं है, दोनों आगे जाएंगे, ये फिर अपना वन इसको दे करके खुद फोर बन जाएगा, इसको टेन बना देगा, फिर टेन अपना वन इधर दे देगा, खुद नाइन बन जाएगा और इसको ट्वेल्व बना देगा। यहाँ पर ध्यान रखना ये टू बचा है ना, क्योंकि वन इधर दे दिया था, तो ये ट्वेल्व बन गया हमारा। तो ट्वेल्व में से फाइव माइनस हुआ तो सेवन आ जाएगा, यहाँ पर नाइन बचा है, नाइन में से सेवन माइनस हुआ तो टू आ जाएगा। यहाँ पर फोर है तो फोर में से तो सिक्स माइनस नहीं हो सकता, इधर जाएगा बगल वाले पास बोरो करेगा तो फोर्टीन बन जाएगा, फोर्टीन में से सिक्स माइनस होगा तो एट आ जाएगा। अब यहाँ पर कितना बचा भैया, तो सिक्स बचा क्योंकि वन इधर दे दिया था, सिक्स में से नाइन माइनस नहीं हो सकता, बगल वाले के पास जाएगा, बगल वाले बोलेगा मेरे पास कुछ नहीं है, ये दोनों जाएंगे इसके पास, ये अपना वन इधर दे करके खुद जीरो हो जाएगा और इसको टेन बना देगा, फिर टेन अपना वन इसको दे करके सिक्सटीन बना देगा इसको और खुद नाइन बन जाएगा। तो ये सिक्सटीन में से हमारा नाइन माइनस होगा तो कितना आता है, सेवन आता है। तो यहाँ पर मैं सेवन लिख लेता हूँ। अब यहाँ पर नाइन बचा है, नाइन में से एट माइनस हो तो वन आ गया, यानी कि वो दूसरा नंबर जो था ना वो इतना था। अगर आप अपने आंसर को चेक करना चाहो तो साइड में रफ कॉपी में इसको और इसको ऐड करके देख सकते हो, ये वाला नंबर और ये नंबर ऐड करोगे ना तो आपका ये वाला नंबर आ जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं कि इन दोनों का ही तो सम इतना था ना, तो इन दोनों का सम निकाल कर आप चेक कर लो कि आपका आंसर सही है कि नहीं। अगर दोनों का सम इतना आ रहा है तो बिल्कुल सही है आपका आंसर। तो इस तरीके से आपको लिखना है। बस यहाँ पर मेरे पास लाइन वाली कॉपी नहीं है ना, यानी कॉपी है लेकिन कॉपी में बता नहीं रहा हूँ मैं, यहाँ पर ये वाला ब्लैंक पेज में बता रहा हूँ, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जा रहा है। जब आप लाइन से बनाओगे ना, लाइन वाली कॉपी में लिख करके, तो आपके एकदम इक्वल के सामने सामने आएगा तो अच्छा लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये आंसर होता है फाइनल। आई होप आपको इसका कॉन्सेप्ट एकदम अच्छे समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ पर जो आगे क्वेश्चन है वर्ड प्रॉब्लम, उनको ही मैं आपको इसी तरीके से एकदम सिंपल मेथड में समझाऊंगा। Thank you for watching.